अगर आप एक Dog लवर है तो सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। हेलो दोस्तों, the ultimate channel में आपका स्वागत है। हमारे Dog vs Dog की सीरीज़ में आज हम बात करेंगे Tibetan Mastiff versus German Shepherd के बारे में। दोस्तों, German Shepherd एक मीडियम टू लार्ज साइज़ की Dog ब्रीड है और इनका ओरिजिन जर्मनी से है। German Shepherd पूरे वर्ल्ड में one of the most popular dog breed में से एक है। German Shepherd वर्किंग Dog की ग्रुप में आते हैं और इनको मैक्स वॉन स्टेफनिट्ज ने ब्रीड किया था। Tibetan Mastiff एक लार्ज साइज़ की Dog ब्रीड है और इनका ओरिजिन तिब्बत से है। ये ज़्यादातर तिब्बत, चाइना, नॉर्थ इंडिया और नेपाल में पाए जाते हैं। पहले के टाइम में तिब्बत के लोकल ट्राइब्स Tibetan Mastiff को as a guard dog use करते थे, अपने भेड़ और बकरियों को वुल्फ और स्नो लेपर्ड जैसे खतरनाक जानवरों से बचाने के लिए। तो चलिए अब हम जानते हैं कि इन दोनों में से अच्छा फैमिली Dog कौन सा है। दोस्तों, फैमिली Dogs के मामले में without a doubt German Shepherd Tibetan Mastiff से बहुत अच्छे होते हैं। अपने ओनर के लिए लॉयल होना, अच्छे गार्ड Dog होना और अपनी फैमिली के लिए प्रोटेक्टिव होना, ये सारी क्वालिटीज़ तो Tibetan Mastiff में भी है, लेकिन German Shepherd इनसे अलग है। Tibetan Mastiff के मुकाबले German Shepherd को सोशलाइज करना, ट्रेनिंग देना और छोटे बच्चों के साथ रखना ज़्यादा इजी होता है। तो चलिए अब हम जानते हैं इन दोनों Dogs की हाइट के बारे में। Tibetan Mastiff में फीमेल्स की एवरेज हाइट पच्चीस इंचेस से लेके उनतीस इंचेस तक होती है और मेल्स की एवरेज हाइट छब्बीस इंचेस से लेके इकतीस इंचेस तक हो सकती है। और वहीं दूसरी तरफ German Shepherd को देखें तो इनमें फीमेल्स की एवरेज हाइट बाईस इंचेस से लेके चौबीस इंचेस तक होती है और मेल्स की एवरेज हाइट चौबीस इंचेस से लेके छब्बीस इंचेस तक होती है। Tibetan Mastiff लार्ज साइज की Dog ब्रीड है, इसीलिए Tibetan Mastiff German Shepherd से ज़्यादा बड़े होते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं ट्रेनिंग और सोशलाइजेशन के बारे में। दोस्तों, अगर ट्रेनिंग की बात करें तो German Shepherd को ट्रेन करना Tibetan Mastiff के मुकाबले ज़्यादा इजी होगा, क्योंकि German Shepherd वैसे ही बहुत इंटेलिजेंट होते हैं और ये अलग अलग कामों के लिए भी ट्रेन किए जा सकते हैं। German Shepherd को बहुत सी कंट्रीज़ में मिलिट्री और पुलिस वर्क के लिए भी यूज़ किया जाता है। और वहीं अगर Tibetan Mastiff को ट्रेनिंग देने की बात करें तो इनको ट्रेनिंग देने के लिए आपको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप इन दोनों Dogs को बचपन से ही ट्रेनिंग देना स्टार्ट करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इन्हें बचपन से ही दूसरे एनिमल्स और दूसरे Dogs के साथ भी सोशलाइज करें। अगर आप बड़े होने के बाद इनको सोशलाइज करेंगे तो कुछ चांसेस है कि आपका Dog उन दूसरे एनिमल्स पे या फिर दूसरे Dogs पे अटैक भी कर सकता है।
अब हम जानते हैं इन दोनों Dogs के वेट के बारे में। Tibetan Mastiff में फीमेल्स का एवरेज वेट चौंतीस केजी से लेके चौवन केजी तक होता है और मेल्स का एवरेज वेट पैंतालीस केजी से लेके तिहत्तर केजी तक हो सकता है। German Shepherd Tibetan Mastiff के मुकाबले साइज़ में छोटे होते हैं और इनमें फीमेल्स का एवरेज वेट बाईस केजी से लेके बत्तीस केजी तक होता है और मेल्स का एवरेज वेट तीस केजी से लेके चालीस केजी तक होता है। अब हम बात करते हैं अडेप्टेबिलिटी के बारे में। तो दोस्तों, आप German Shepherd को मीडियम साइज़ के घरों में रख सकते हैं और वहीं Tibetan Mastiff को रखने के लिए आपको बहुत ही लार्ज साइज़ का घर चाहिए होगा, जहां आपके पास बैकयार्ड भी होना चाहिए जहां Tibetan Mastiff फ्रीली घूम सके। German Shepherd दिल्ली के गर्म वेदर में भी रह सकते हैं, लेकिन Tibetan Mastiff को ठंडा और हल्का ठंडा वेदर ही पसंद आता है। इसलिए Tibetan Mastiff आपको ज़्यादातर नॉर्थ इंडिया के ठंडे स्टेट्स में ही देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं एनर्जी लेवल के बारे में। दोस्तों, Tibetan Mastiff का हाइट और वेट German Shepherd के मुकाबले भले ही ज़्यादा हो, लेकिन German Shepherd Tibetan Mastiff के मुकाबले बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। German Shepherd की एनर्जी लेवल की वजह से इन्हें बहुत से डॉग शोज़ में भी लाया जाता है। ये हमेशा अपने ओनर का कमांड सुनने के लिए वेट करते हैं और हमेशा एक्टिव रहते हैं। अगर मेंटेनेंस की बात करें तो German Shepherd को मेंटेन करना ज़्यादा इजी होगा। इन्हें रेगुलर ग्रूमिंग की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन इनके बाल समय समय पे झड़ते रहते हैं। German Shepherd की एवरेज प्राइस इंडिया में fourteen to eighteen thousand rupees तक है और वहीं Tibetan Mastiff की price sixty to eighty thousand rupees तक है। लेकिन जो एकदम प्योर ब्रीड Tibetan Mastiff होते हैं उनकी प्राइस लाखों में हो सकती है। Tibetan Mastiff को one of the costliest dog breed भी माना जाता है। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा episode Tibetan Mastiff versus German Shepherd के बारे में। और ऐसे Dog vs Dog videos देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें इस वीडियो पे। Thank you.